stocks में। दोस्तों अगर आप लोगों के पास एंजल वन या फिर ज़ेरोधा का डीमैट अकाउंट नहीं है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ से जाके आप इजीली अकाउंट खोल सकते हो और ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट की दुनिया में अपना पहला कदम रख सकते हो और उसका टोटल डिटेल्स आपको दोनों अकाउंट का यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। और ये जो मार्केट का यहाँ पे रूल्स है इसको, इसको ज़रूर अपनाइए, बिकॉज दोस्तों आप कितना भी अच्छा टैक्टिक, टैक्टिकल प्लेयर हो, कितना भी प्रो ट्रेडर हो, कुछ भी हो, आप लोग खुद को पता है कि कोई भी रू-, अ, कोई भी आपका जो रूल्स है, चाहे वो प्राइस एक्शन बेस्ड हो, चाहे कोई भी पैटर्न हो, कोई भी टूल्स आप इंडिकेटर यूज़ कर लो, सारे के सारे थर्टी परसेंट आपको कंट्रीब्यूट करता है। बिकॉज आपको कितना भी अच्छा हथियार वेपन आपको दे दिया जाए, बट आपका मेंटल स्ट्रेंथ, आपका साइकोलॉजिकल स्ट्रेंथ अच्छा नहीं है, तो आप क्या कर लोगे, फील्ड में जाके वापस मार खा के आ जाओगे। तो this one is very much important in the market, so please learn it to earn. Okay, आगे देखते हैं दोस्तों निफ्टी का। निफ्टी का सबसे पहले देखते हैं, जो मैं आपको टैक्टिक्स बताया था, वो जो रूल्स आपको मैंने बताया था कि निफ्टी में हम लोग कैसे अर्न कर सकते हैं हर रोज़ 500 टू 1000। देखिए मैं सिर्फ उन छोटे-छोटे भाई और बहनों के साथ ही बात करना चाहता हूँ जो छोटे-छोटे अर्न करके अपना कैश बनाना चाहता है, ठीक है। जो बड़े-बड़े 50 लाख, 60 लाख, 7 लाख एक दिन में कमाते हैं, वो ये प्लेटफॉर्म, ये वीडियो उनके लिए नहीं है। वो कहीं और जाए, वहाँ से जाके देख ले। मैं सिर्फ उनके लिए हूँ जो स्मॉल कैपिटल में अच्छे-अच्छे वेल्थ बिल्ड करना चाहते हैं। तो देखिए मैंने आपको उस दिन भी टेक्निक में आपको बताया था, वो वीडियो आप देख लीजिएगा, आपको आई कार्ड बटन या फिर एंड स्क्रीन में आपको एंड स्क्रीन वीडियो में आपको मिल जाएगा, वहाँ से जाके देख सकते हैं। देखिए सिंपल सा, कुछ इसमें ज़्यादा लॉजिक नहीं है, सपोर्ट और रेजिस्टेंस का खेल है इसमें। कोई भी कितना भी खराब मार्केट हो, कुछ भी बम बास्ट हो जाए, कुछ भी हो जाए, आपको मार्केट में जब भी मार्केट कहीं पे भी ओपन होता है तो सबसे पहले या तो सपोर्ट लेगा या फिर रेजिस्टेंस लेगा। अगर यहाँ से वो ऊपर की तरफ जाएगा तो ये एक सपोर्ट बन जाएगा, और नीचे की तरफ जैसे ये गैप डाउन, अच्छा खासा गैप डाउन के साथ ही ओपन हुआ तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस क्रिएट हुआ, रेजिस्टेंस बना, तो हमने इसको रेजिस्टेंस एक ड्रॉ कर लिया। सेकंड एक फर्स्ट टाइम, और हमेशा इसको 3 मिनट का कैंडल में ही आपको देखना है। तो देखिए यहाँ से एक आपको ड्रॉ कर लेना है कि वो फर्स्ट सपोर्ट कहाँ पे लिया, और हमारा गेम शुरू होगा सेकंड सपोर्ट से। हमेशा देखिएगा फर्स्ट सपोर्ट में हमारा गेम स्टार्ट नहीं होगा, सेकंड सपोर्ट में ही हम लोग उसको ट्रेस आउट करेंगे, ठीक है। तो सेकंड सपोर्ट फिर मार्केट ऊपर गया, यहाँ से फिर डाउन जब भी यहाँ पे आया तो यहाँ पे देखा वो मल्टीपल टाइम सपोर्ट लेने की कोशिश की पाँच सात मिनट में, दस मिनट में, और फिर यहाँ से जब रिट्रेस किया तो मैंने यहाँ पे एंट्री की, और एंट्री करके एक यहाँ से मैंने तीन हज़ार समथिंग, साढ़े तीन हज़ार का मैंने यहाँ पे गेन करके निकल गया। मैं हमेशा कॉल पे ज़्यादातर काम करता हूँ, पी में बहुत ही कम ही काम करता हूँ। और फिर मैंने उसको सैमको अकाउंट में मैंने, अ, मैंने एंजल में किया था, सोचा था होल्डिंग में रखूँगा माल, ठीक है, होल्डिंग में रखूँगा, लेकिन मैंने उसी समय इसको सेल आउट कर दिया और मैंने ये प्रॉफिट मैंने बुक कर लिया। सिक्स थाउजेंड के कैपिटल से मैंने थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड निकाला, आप लोग समझ सकते हो। और फिर मैंने इसको सेल आउट किया, मैं सोचा कि हाथ में आया हुआ प्रॉफिट को पहले ले लेते हैं। फिर मैं सैमको अकाउंट में मैंने फिर से दो लॉट और बाई कर लिया, वो सिक्सटी नाइन के sixty nine point eight two ऐसे करके कुछ मैंने प्राइस में मैंने एट थ्री ऐसे कुछ होगा, सिक्सटी नाइन पॉइंट समथिंग होगा, तो उसमें मैंने दो लॉट में बाई कर लूँगा, बाई कर लिया है। तो उसका मैंने स्क्रीनशॉट सॉरी मैंने शेयर करना भूल गया, मैं कल आपको शेयर कर दूंगा। तो मैंने उसमें बाई किया और अभी फ़िलहाल वो लॉस में है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता दोस्तों, बिकॉज मार्केट को ऊपर जाना है, बिकॉज अभी पूरा मार्केट में जो है पूरा पैनिक सेलिंग चल रहा है। और ये जो मैंने आपको टैक्टिक्स बताया इसको ज़रूर अपनाइए। ये देखिए मैंने जो परसेंटेज आज गेन किया ये कोई मामूली बात नहीं, मैं हर रोज़ लगभग जब भी मैं ट्रेड करता हूँ तो 500, 700, 1000 मैं अभी जैसे मेरे पास कैपिटल कम है तो मैं ऐसे उसको गेन कर रहा हूँ, ठीक है। और दोस्तों मार्केट अभी टोटली डाउन है, बहुत अच्छा खासा डाउन में है और ये टोटली है पैनिक सेलिंग से है। लोगों को इतना र्यूमर फैलाया जा रहा है, इतना जो न्यूज़ बेस जो अभी वार लग जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, इस चक्कर में लोग कुछ-कुछ तो ऐसे भी है, मैंने आज मेरे पास एक कॉल भी आया, उसमें भी देखा कि उन्होंने अपना पोर्टफोलियो सेल कर दिया बिकॉज़ उसमें पूरा रेड हो रहा है, इसलिए वो लॉस के डर से पूरा पोर्टफोलियो सेल करके बोल रहे हैं कि मैं लो रेंज में मैं उसे बाय करूंगा। बोले पागल, पूरा का पूरा अगर आप पोर्टफोलियो सेल कर दोगे तो ऑलरेडी आपका लॉस हो चुका हो गया, और लॉस होने के बाद फिर आप ब्रोकरेज भी पे कर रहे हो और फिर आप जाके लो में बाई करोगे, कितना कैपिटल लॉस होगा। और उनको किसी ने आइडिया दिया, तो ऐसा बिल्कुल नहीं कर रहे। कुछ भी हो जाए आप अच्छे क्वालिटी stocks को होल्ड करना है और ऊपर से और एक्स्ट्रा बाई कीजिए और बाई करने के बाद आराम से होल्ड करके बैठिए, और ठीक है। और निफ्टी सी होल्ड होल्ड करके रखा होगा, जैसे मैंने यहाँ पे निफ्टी सी जो दिया था ये वाला जो मैंने भी अभी होल्ड करके रखा है, आप लोग भी आराम से होल्ड करके चुपचाप बैठे रहो, ठीक है। कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, आराम से मार्केट ऊपर जाना है दोस्तों। टू मंथ्स का टाइम फ्रेम है, इजीली इजीली आराम से होगा, बस किसी के बहकावे में नहीं आना है, ठीक है। ये सिर्फ छोटे-छोटे ट्रेडर्स के लिए है, वो बड़े-बड़े जो है उनके लिए नहीं है, वो वो तो खुद मास्टर है दोस्तों <laughs> वो उनके लिए नहीं है, ठीक है। तो कल का स्टॉक का मैं थोड़ा सा एनालिसिस कर लेता हूँ। जो कल का स्टॉक दिया था इसमें एनालिसिस करने का कुछ नहीं है, पूरा टेक्निकल पैटर्न यहाँ पे अच्छा था और ऊपर से गैप डाउन हो गया। और आ, आज के रेट में तो कोई भी टेक्निकल कुछ काम नहीं किया, सारा सेंटीमेंट ही काम किया। कोई भी अच्छे stocks पे आप आंख बंद करके ब्लाइंडली आप शॉर्ट सेल कर दो तो वहाँ पे आप इजीली पैसा कमा सकते थे आज के डेट में। आज कुछ बड़ा लॉजिक, कुछ माइंड गेम नहीं था, ठीक है, कुछ माइंड गेम नहीं था। आप इलॉजिकली भी आप उसमें इजीली शॉर्ट सेल करके कोई अच्छा कमा सकते हो। लेकिन कल का स्टॉक है वीडीएल, सेम सेक्टर से है वेदांता, उसमें भी हमने टेक्निकली यहाँ पे हमने देख लिया कि यहाँ से एक सपोर्ट लिया, ठीक है, इसने अच्छे अच्छा खासा सपोर्ट लिया है। और सपोर्ट में अगर ये कल मार्केट फिर से अगर पेन में आ गया, मार्केट फिर से डरावने में आ गया, डर में आ गया कि और नीचे जाएगा, तो फिर यहाँ से वो एक एक गैप डाउन ओपनिंग देगा और हम लोग ये तीन सौ पचपन चौवन के आसपास हम लोग यहाँ पे 355 में हम लोग सेल आउट करेंगे। फर्स्ट टारगेट रहेगा हमारा 351 और सेकंड टारगेट रहेगा 347। बट हम लोग हमेशा एम्फेसाइज करेंगे, स्ट्रेस देंगे, फर्स्ट टारगेट हिट हो जाएगा, उसके बाद हम लोग स्टॉप लॉस को मॉडिफाई करके आगे बढ़ेंगे, ठीक है। और बाई साइड में हम लोग जाएंगे नहीं, अगर बाई साइड बाइंग साइड में 366 के ऊपर अच्छे वॉल्यूम के साथ सस्टेन करते हुए ब्रेक देता है तभी हम जाएंगे, अदरवाइज नहीं जाएंगे, ठीक है। इतना ही था दोस्तों आज का, और कुछ नहीं है। सिंपल सा मार्केट में डरना नहीं है दोस्तों, प्लीज़। ऐसे मौके बहुत कम है। पोर्टफोलियो stocks में आप ज़्यादा से ज़्यादा एक्युमुलेट करें, अच्छा अच्छा stocks जो है उसको एक्युमुलेट करते रहिए। और मार्केट में ये जो बड़े-बड़े चैनल्स होते हैं, बड़े-बड़े न्यूज़ मीडिया होते हैं, ये लोग डराते हैं दोस्तों। जब भी मार्केट थोड़ा सा ऊपर की तरफ भागता है तो बोल देता है कि ये हो जाएगा पूरा अच्छा से, बुल आ गया, बुल आ गया, और जैसे थोड़ा सा टूट गया मार्केट बोले 15,000 14,000 तक चला जाएगा, कुछ भी हो सकता है। ये सब नहीं है, वो वो पेड है दोस्तों, पेड के चक्कर में नहीं पड़ना है। हम लोग छोटे हैं, आराम से ट्रेड करेंगे, ठीक है, अपने दिमाग लगा के, और कुछ नहीं है। सो थैंक यू दोस्तों, अच्छे से ट्रेड कीजिए।